Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बेहतरीन वैकेंसीज लेकर आ गया हूं आप सभी कैंडिडेट के लिए। वैकेंसी लेकर आया हूं स्टील प्लांट की तरफ से परमानेंट जॉब की वैकेंसीज आउट की गई है। स्टील प्लांट है आपका जिंदल स्टील एंड पावर की तरफ से। यहाँ पर आईटीआई स्टूडेंट के लिए परमानेंट नौकरी की वैकेंसी रिलीज की गई है, जो कि ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, सभी एलिजिबल हैं। जिंदल स्टील इंडिया का तीसरा सबसे बड़ी स्टील कंपनी है। सबसे बड़ी है आपका सेल, यानी कि Bokaro steel plant, Bhilai steel plant, जो आपका स्टील प्लांट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जैसे कि steel authority of India limited. दूसरी है हमारी टाटा स्टील, सबसे बड़ी इंडस्ट्री है इंडिया की प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में। तीसरी है हमारी जेएसडब्ल्यू, वही आपका जिंदल स्टील। तो यहीं से परमानेंट जॉब की वैकेंसीज आउट की गई है। एक बहुत बड़ी स्टील डिपार्टमेंट है ये, यहाँ पर आपको नौकरी करने का मौका मिले तो मौका मत छोड़ना। और स्पेशली ये जो वैकेंसीज के बारे में बताने वाला हूँ वो ओनली आईटीआई स्टूडेंट के लिए है, तो इससे अच्छी बात आप सभी कैंडिडेट के लिए और क्या हो सकती है। तो चलिए डिटेल में बात करते हैं कि कैसे अप्लाई करना है। जितने भी स्टूडेंट हैं ध्यान देना कि एप्लीकेशन का मैं फुल प्रोसेस बताऊंगा और अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो आपको मेल करना है कहीं पर भी। एक्चुअली में ये कैंपसिंग ड्राइव की रिक्रूटमेंट है, लेकिन आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको बस सेंड करनी है अपनी सीवी, और किस प्रकार सेंड करनी है, मेल कैसे भेजनी है, ये सब कुछ मैं डिटेल बताऊंगा, ताकि किसी भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस में आपको एक आइडिया मिल जाए कि कैसे मेल को सेंड किया जाता है। क्योंकि बिना कवर लेटर लगाए हुए कहीं पर भी आप मेल सेंड करते हो तो आपका मेल का कहीं कोई भी रिप्लाई नहीं मिलने वाला है। उसमें एलिजिबल भी होना बहुत ज़रूरी होता है। चलिए डिटेल में बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, अगर आप अभी तक SUCCESS DILIP को सब्सक्राइब नहीं किए so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह latest government job and private job की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गाइस जो रिक्रूटमेंट कैंपसिंग निकाली गई है ये आपका टेम्पलेट है और इसी के ज़रिए मैं आपको बताने वाला हूँ वैकेंसीज कहाँ निकाली गई है, कैसे निकाली गई है, डजेंट मैटर। वैकेंसी क्या है, किस तरह की से हम इससे बात करते हैं। अर्जेंट रिक्वायरमेंट है जिंदल स्टील एंड पावर, जो अंगुल अंगुल आपका उड़ीसा में स्थित है। तो जितने भी कैंडिडेट की पोस्टिंग होगी ना वो आपका अंगुल में ही होगी, उड़ीसा में पोस्टिंग होगी। ये कोई आईटीआई करके पर्सन है जिन्होंने काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं इनके द्वारा सेंड की गई। तो यहाँ पर जो है ये कैंपसिंग ड्राइव है, अलग अलग सेक्शंस पे लगती है, आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस मेल सेंड करनी है। इसलिए मैंने ऊपर में भी नोटिस के ज़रिए आपको पहले ही बता दिया, कृपया दिए गए ईमेल पर अपना रिज्यूम सेंड करें। लेकिन रिज्यूम केवल ऐसे ही सेंड नहीं कर देना है, उठाओ ईमेल आईडी, डायरेक्ट रिज्यूम लिखो या फिर अपना नाम पता लिखो और सेंड कर दो, ऐसा नहीं, सारी चीज़ें जानकारी देनी होती है। कवर लेटर उसी को बोला जाता है, इसलिए मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कवर लेटर क्या होता है, कैसे फिल करनी है, ध्यान से बने रहना। वैकेंसी ज़्यादा इसमें नहीं दिखाई जा रही है, बट मेल ज़रूर करें। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है बीस। क्वालिफिकेशंस देखो, आईटीआई पास आउट होना चाहिए, इलेक्ट्रिशियन आईटीआई पास प्लस या फिर एक्सपीरियंस, डेजिग्नेशन चलेगा एसोसिएट ऑपरेटर का। उसके बाद जिसमें कि आपका चढ़े उड़ीसा में होगा अंगुल जो कि भुवनेश्वर। एज लिमिट है अठारह से अट्ठाईस साल। अब बोलोगे क्या सर इसमें सिर्फ एक ही ब्रांच के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं? देखो अभी तो रिक्रूटमेंट दिखा रही है क्योंकि किसी भी डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकलती है तो सिर्फ एक ब्रांच के लिए नहीं निकलती है। हालांकि इसमें सिर्फ इलेक्ट्रिशियन की बताई जा रही है, बट आपका जितने भी जैसे इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक हैं, वायरमैन है, फिटर हैं, रिज्यूम आपको सबको सेंड कर देनी है। ध्यान दें, इलेक्ट्रिशियन के अलावा इलेक्ट्रिशियन तो सेंड करेंगे ही। अगर आपने मान लो जो इसमें ओपनिंग वैकेंसी इसमें सिर्फ इलेक्ट्रिशियन है, अगर इनके पास ओपनिंग में फिटर की हो या फिर वेल्डर की हो तो आपको ले लिया जाता है, क्योंकि आराम से इसमें बहुत सारे पोस्ट होते हैं। इस पर अप्लाई करना, रिज्यूम सेंड करने में आपको क्या ही जाता है, कोई पैसा नहीं लगता, ज़रूर सेंड करें। डेजिग्नेशन एसोसिएट ऑपरेटर की होगी आपकी पोस्ट, उड़ीसा में बता चुका हूँ। एज जो होगा अठारह से अट्ठाईस साल और P F S I deduction ये सब सारा चीज़ें अप्लाई इसमें लगता है। बारह घंटे की ड्यूटी होगी जो कि यहाँ पर बताया जा रहा है, बट आठ घंटे की ड्यूटी होना चाहिए यार, बारह घंटे क्यों बताया जा रहा है। फूड अवेलेबल होगा जो कि सबसाइड कॉस्ट होगा आर एस फिफ्टी सेवन पर डाइट के हिसाब से। स्नैक्स एंड टी अवेलेबल होगा जो कि बिल्कुल फ्री है। और गेस्ट हाउस रहेगा कंपनी की तरफ से जो कि पाँच सौ रुपये पर मंथ दिया जाएगा गेस्ट हाउस का, यानी कि रहने की सुविधा। और ट्रांसपोर्टेशन जो फैसिलिटी है, फैसिलिटी आपको मिलेगी वो फिक्स्ड रूट होगा अलग अलग जगह पे, जो कि ये भी फ्री हो सकता है या फिर कुछ चार्जेबल होगा। ओके, समझ में आ चुकी होगी। यहाँ पर मैं बात करूँ डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर्ड लगती है, तो मैंडेटरी है टेंथ या फिर ट्वेल्थ की मार्कशीट, आईटीआई की मार्कशीट, बैंक पासबुक और अपनी डिटेल्स, आधार, रिज्यूम वगैरह। रिज्यूम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वैक्सीन सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो कि दस, यार क्या करेगा दस, लेकिन फिर भी जब जा रही है। ग्रॉस सैलरी आपको मिलने वाली है चौबीस हज़ार छः सौ पच्चीस। अब ग्रॉस सैलरी मतलब यही है कि आपको जितनी भी सैलरी होगी सारी चीज़ें डिडक्ट वगैरह करके टोटल चौबीस हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये आपको सैलरी मिलेगी गाइस। ओके, अब इसमें से दो चीज़ का डाउट हुआ होगा कि क्या सर हमें यहाँ पे विजिट करना होगा, तो विजिटिंग का कोई भी एड्रेस नहीं है और ना ही आपको विजिट करना है। बस आपको क्या करना है, ये कॉन्टैक्ट है, आप यहाँ पर आ, कॉल के ज़रिए पता भी कर सकते हैं या फिर वो बोले कि व्हाट्सअप पे रिज्यूम सेंड करें तो ये कर सकते हैं, बट ध्यान दें आपको ईमेल पे सेंड करनी है। ये ईमेल है, देख सकते हैं, tejaswi I T I zero two at the rate Gmail dot com. तो इस पर आपको अपना रिज्यूम जो है, आपका सीवी है, वो सेंड करनी है। ओके गाइस, आप कॉल कर सकते हैं पता करने के लिए, क्योंकि मैं पता कर चुका हूँ तभी मैं आपके सामने ये समक्ष ला रहा हूँ। तो ये डिटेल्स आपको समझ में आ चुकी होगी। ये नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल SUCCESS DILIP पे। तो टेलीग्राम चैनल आपको ज्वाइन करना ही होगा, बिना किए हुए कोई भी फॉर्म अप्लाई नहीं, नहीं कर सकता। आप कैसे नहीं कर सकता मैं बताता हूँ। चलिए अब चलते हैं टेलीग्राम चैनल में। तो guys Telegram channel success Dilip का लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आपको यहाँ पे आ जाना है। सिंपली कुछ कमेंट में दिखाई देगा, पिन किया हुआ मैसेज दिखाई देगा, इस पे पिन सेक्शन पे क्लिक करोगे, दोबारा क्लिक करोगे, कहाँ पर आपको देखना है कि कहीं पर आपको दिखा होगा cover letter for ITI student. तो जैसे कि यहाँ पर आपको मिल जाएगा, देख सकते हैं covering letter for fresher ITI student के लिए या फिर सब रिगार्डिंग। ध्यान देना, आ, ये जो वैकेंसी है कुछ एक्सपीरियंस ज़रूरी है। कोई भी फ्रेशर अप्लाई कर रहा है तो उसकी चांस कम है सिलेक्शन होने का। आपके पास एक्सपीरियंस है एक साल का, छः मंथ का भी है, बट एक्सपीरियंस होना चाहिए। कोई चीज़ मेंशन नहीं है कि हमको इतना ही चाहिए, बट कुछ ना कुछ तो होना ही चाहिए। ओके, तो ही अप्लाई करें तो ज़्यादा बेटर होगा, वरना सिलेक्शन नहीं होती है। बाद में कमेंट करते हो सिलेक्शन में रिप्लाई तो आता ही नहीं। रिप्लाई नहीं आने का मतलब है यार 20 वैकेंसी निकाली गई है, कहीं पर 50 वैकेंसी, कहीं पर 100 वैकेंसीज होती है। मान लो 2000 कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जिनके पास थोड़ी मोड़ी एक्सपीरियंस होती है ना, तो उसको सिलेक्शन पहले ले लिया जाता था। आपको रिजेक्ट लिस्ट भी नहीं दिया, कोई लिस्ट थोड़ी निकालता है कि आपका सिलेक्टेड नहीं मिला है। समझा करो बात को। कवर लेटर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर सब कुछ दिखाई देगी। अब इसको क्या करना है, अब इसको कॉपी करना है। देख सकते हैं कॉपी पे क्लिक करना है। अब आ जाना है आपको अपना ईमेल पे। अब जैसे आपको ईमेल आईडी पे आना है तो आपका ईमेल में सबसे पहले जो सेंड करनी है ये tejaswiiti को ये सेंड करनी है, इसी को सेंड करनी है ना। तो यहाँ पे आपको सब्जेक्ट दिखाई देगा। सब्जेक्ट में आप देख सकते हैं फॉर जॉब्स अपॉर्चुनिटी। उसके बाद क्या करना है, जो आपका लिंक दिखाई दे रहा है यहाँ पे टिक टिक कर रहा है, जहाँ पर मैसेज करोगे तो यहाँ पर आपको जो मैसेज आपने कॉपी की थी टेलीग्राम पे ना, इसको क्या कर देना, कॉपी करनी है। अब जैसे ही चीज़ यहाँ पे कॉपी करते हैं बहुत सारी डिटेल्स आ जाएगी। अब इसको डिटेल्स को बढ़िया से एडिट कर लेना, जो कि जैसे देख सकते हैं, मान लीजिए कवरिंग लेटर फॉर आईटीआई लगा गया, यहाँ पर फ्रेशर या फिर एक्सपीरियंस दे देना, एंड एक्सपीरियंस लगा देना, ये चीज़ आपको करनी है। सब रिगार्डिंग हम दी पोस्ट, आपका जो भी ट्रेड है वो ट्रेड मेंशन करनी है, वो ट्रेड रहने देना, बाकी सारा ट्रेड आपको क्या करना है, हटा देना है। डियर सेंड मैम, ये सारी चीज़ें आपको रहने देनी है। उसके बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें एडिट करनी है, जैसे I T I, N C B T, S C B T आपका क्या है वो देना है। प्लेस और नेम फॉर कॉलेज, कौन से कॉलेज से आपने पास पास आउट किया और ये नेम क्या है वो देना है। उसके बाद पासिंग ईयर क्या है आपका, ये भी आपको मेंशन करनी है, बाकी सब हटा देना है। इवन एग्जांपल के लिए यहाँ पे बताइए, ओके गाइस, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो यहाँ पे एज ऐड कर सकते हैं कि एक्सपीरियंस क्या है आपके पास, किस फील्ड में है, ये सब चीज़ें आपको ऐड करनी है। ध्यान देना, ये कवर लेटर बेहद ज़रूरी है। Then last में यहाँ पे अपना नाम, मोबाइल नंबर, अदरवाइज फेथफुली वगैरह आप लिख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से रिज्यूमे अटैच करके सेंड करनी है, ध्यान रहे। तो ये होता है प्रॉपर मेल सेंड करने का तरीका किसी भी जॉब्स में अप्लाई कर रहे हो तो। ओके, इसके बिना अगर आप मेल करते हैं तो आपका जो मेल है पहले ही रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ओके गाइस, तो बिल्कुल इस तरह से अप्लाई करना है। कुछ डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। एलिजिबल है तो अप्लाई करें, इंटरेस्टेड है तो अप्लाई करें, नहीं तो छोड़ भी सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।